नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। और आज एक इंटरेस्टिंग video लेके आया हूँ आपके लिए, जिसमें हम Ultrastructure of Mitochondria जो आप अभी देख रहे हैं वो डिज़ाइन करेंगे फ्रॉम स्क्रैच। इंडिविजुअल कंपोनेंट्स जो हैं वो आपके सामने मैं असेंबल करूंगा और इनके फंक्शंस भी हम डिस्कस करेंगे। कुछ एक इंटरेस्टिंग बातें जो Mitochondria से रिलेटेड हैं वो भी आपके साथ शेयर करने की मैं कोशिश करूंगा। video शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। आपने प्रीवियस वीडियोस को, मेरे प्रीवियस वीडियोस को काफ़ी सपोर्ट किया है और उम्मीद करूंगा आप इस video को भी सपोर्ट करेंगे और इस video से आपको अच्छी सही जानकारी मिलेगी और आपके लिए, आपकी स्टडीज़ के लिए, आपके प्रोजेक्ट्स के लिए वो बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं designing process for the Mitochondria और साथ ही साथ कुछ एक इंटरेस्टिंग बातें इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो मैं आपके सामने यहाँ पे इंडिविजुअल कंपोनेंट्स डिज़ाइन करूँगा, साथ ही साथ इनको अरेंज करूँगा और आपको बताऊँगा भी। तो इससे इसके बीच में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो मुझे आप माफ़ कर दीजिएगा और बने रहिएगा चैनल के साथ। और मैं पूरी उम्मीद करूँगा कि आपको जो है ये टॉपिक समझ में आएगा और Ultrastructure of Mitochondria किस तरह से डिज़ाइन करना है, किस तरह से इनके फंक्शंस, स्ट्रक्चर कंपोनेंट्स के फंक्शन रहते हैं, वो आपको सारा समझ में आएगा। तो मैं एक नई स्लाइड से शुरू करूंगा। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि कुछ एक कंपोनेंट्स जो हैं लेफ्ट साइड पे ऑलरेडी बने पड़े और मैंने इनको नाम भी दे दिया ताकि थोड़ा टाइम हमारा बच सके। तो शुरू करते हैं दोस्तों outer membrane of the Mitochondria. Obviously अगर हम हमारी जो डिजाइनिंग प्रोसेस है आउटसाइड से शुरू करेंगे तो उसको समझना इजी हो जाएगा। और विद my experience, मेरे अपने एक्सपीरियंस से कहिए आप या दूसरी जो मैंने सीखी हैं चीज़ें उनके अकॉर्डिंग मैं बताऊं आपको, तो अगर आप किसी भी स्ट्रक्चर को बनता हुआ देखते हैं तो उसको समझना काफ़ी आसान हो जाता है। तो ये देखिए एक तरह का आउटर कवरिंग, एक तरह का शेल मान के आप चल सकते हैं इसको Mitochondria का। और ये बहुत सिमिलर रहता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के, जो सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसके बहुत सिमिलर रहता है। यहाँ पे एक बात बता दूं आपको कि जो Mitochondria वो सेल के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेलुलर ऑर्गेनेली होती है। अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं उसमें मैंने Mitochondria के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन दी है। यहाँ पे Mitochondria के ऊपर फोकस करेंगे और थोड़ा और जूम इन करेंगे इसके स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स के ऊपर। बहुत ही ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, केमिकल लेवल पे नहीं जाएंगे, लेकिन इन फ्यूचर जो है अगर आपका सपोर्ट इसलिए इसी तरह बना रहा तो ज़रूर जाएंगे। तो ये देखिए आउटर मेम्ब्रेन है। अब आउटर मेम्ब्रेन के बारे में आपको बता चुका हूँ मैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन की तरह रहती है और इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, बहुत सारी प्रोटीन्स होती हैं। एग्जांपल मैं मैं यहाँ पे लूँ तो पोरिन एक प्रोटीन होती है, यहाँ पे मैंने देखिए दिखाया भी है, तो उसको भी मैं यहाँ पे ऐड करूँगा। लेकिन उससे पहले मैं Mitochondria के बारे में कुछ एक बातें बताना चाहता हूँ कि mitochondria was described by Richard Altmann. इन्होंने सबसे पहले Mitochondria को डिस्क्राइब किया था और Mitochondria के इन्होंने बायोब्लास्ट कहा था 1890 में। लेकिन बाद में Mitochondria जो एक्चुअल टर्म है वो ब्लेंडा ने दी थी 1897, अठारह सौ सतानवे में ये टर्म जो है वो दी गई थी। ये कुछ एक हिस्टोरिकल चीज़ें आपके साथ शेयर करनी ज़रूरी हैं क्योंकि आप जानते हैं कि जिन्होंने ये चीज़ें पहली बार डिस्कवर की हैं, जिन्होंने पहली बार इनको ऑब्जर्व किया, उनको ये क्रेडिट देना तो बनता है दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट डिस्कवरी कहा जा सकता है in the field of bio biosciences हुई थी, तो इनकी जो कंट्रीब्यूशन इसमें रही थी। अब नेक्स्ट जो बात करेंगे तो Mitochondria क्या होती है, ऑक्सीजन कंज्यूमिंग सेलुलर ऑर्गेनी इसको कहा गया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और ये फ्लोटिंग टाइप ऑर्गेनेली होती है, तैरती रहती है सेल में। तो ये तो कुछ जनरल बातें होंगी और इसको हम जानते हैं कि Powerhouse of the cell कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये एनर्जी जनरेट करती है, बहुत ज़्यादा एनर्जी जनरेट करती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट जो है वो इसका आप आस्पेक्ट मान के चल सकते हैं, इसका रोल मान के चल सकते हैं कि इसका जो है मेन रोल रहता है एनर्जी जनरेशन में, राइट। अब एनर्जी जनरेशन में जो है वो इसका रोल रहता है और एनर्जी बहुत सारे सेल्स के लिए इंपॉर्टेंट होती है। जैसे अगर आप लीवर सेल की बात करें तो वहाँ पे जो एनर्जी की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। तो चलिए ये बातें बीच-बीच में हम लोग डिस्कस करते रहेंगे, मैं आपको बताता रहूँगा, लेकिन थोड़ा सा एडिशनल स्टेप जो है मैं यहाँ पे लेना चाहता हूँ। तो इसको मैं ऐसा करता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि ये दूसरा कंपोनेंट है जो एक्चुअल में इसको शेप देगा। तो ये शायद मैंने इसको सही से कॉपी नहीं किया, इसको इस तरह से कॉपी करके इसकी जो है पिक्सल रेशो बनी रहती है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे इस स्ट्रक्चर से आपको थोड़ा और क्लियर हो जाएगा इसके जो है स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। तो इससे क्या क्लियर हो रहा है कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये इंटरनल फोल्डिंग हो रखी है मेम्ब्रेन की। तो इसमें दो तरह की मेम्ब्रेन्स आती हैं, आउटर एंड इनर। आउटर ये वाली होगी और इनर जो है वो फोल्ड हो गई है और फोल्डिंग से ये जो स्ट्रक्चर बनाते हैं ये बनाते हैं क्रिस्टे। तो यहाँ पे मैंने ये जो है लिखा भी हुआ है, तो लेबल भी हम इसको कर देंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अभी इसको थोड़ा सा एक ओवरव्यू हम दे दें। तो ये देखिए अभी ये शेप तैयार हो रही है। अब इसको जो है Mitochondria लेबल कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे राइट साइड पे इसको आ, लेबल कर लेते हैं हम। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये Mitochondria है आपका और आउटर मेम्ब्रेन। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि आउटर मेम्ब्रेन कौन सी है इसमें। ये वाली आउटर मेम्ब्रेन है। हालांकि जो मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर रहता है ना, फॉस्फोलिपिड्स रहते हैं और फॉस्फोलिपिड बाई लेयर होती है, तो उसको भी कई बारी जो है यहाँ पे दिखाना थोड़ा सा और थोड़ा मेरे लिए मुश्किल है, लेकिन डिटेल में उसके स्ट्रक्चर को भी हम डिस्कस करेंगे। तो अब इनर मेम्ब्रेन को दिखा देता हूँ मैं यहाँ पे। ये इनर मेम्ब्रेन भी मैंने लिखा हुआ है, तो इनर मेम्ब्रेन जो है ये वाली इनर मेम्ब्रेन आपकी जो फोल्ड कर रहे हैं, नहीं ये स्ट्रक्चर फोल्डेड स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ये जो इनर मेम्ब्रेन फोल्ड हो रही है और इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। बहुत सारी प्रोटीन्स होती हैं इनर मेम्ब्रेन में, और अगर मैं ये जस्टिफिकेशन देना देने की कोशिश करूं कि ये क्यों इस तरह से फोल्ड हुई है, तो कम स्पेस में ज़्यादा सरफेस एरिया को जो है कवर करने के लिए ये फोल्डिंग Mitochondria में ज़रूरी है। तो मैट्रिक्स मैट्रिक्स हो गया। ये जो कलर्ड एरिया देख रहे हैं ना आप, ये मैट्रिक्स हो गया जहां पे बहुत सारे रिएक्शंस हो रहे हैं। तो पूरी बायोकेमिस्ट्री Mitochondria के अगर आप आ, देखेंगे तो बहुत कॉम्प्लेक्स है, इतनी आसान नहीं है। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि पोरिन प्रोटीन्स होती हैं, राइट, वो सरफेस के ऊपर होती हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं ये पोरिन यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, तो पोरिन को जो है मैं यहाँ पे मेंशन करूँगा सरफेस में। तो मैं ऐसा करता हूँ कि जो ऑलरेडी मेरे पास डिज़ाइंड पोरिन्स हैं उनको कॉपी कर लेता हूँ मैं, और आपके लिए यहाँ पे ये देखिए इस तरह से जो है दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये देखिए पोरिन स्ट्रक्चर्स जो हैं वो प्रोटीन्स जो हैं वो मेम्ब्रेन में एम्बेडेड हैं। ये प्रोटीन मेम्ब्रेन में है, आउटर मेम्ब्रेन में है। और इनका रोल क्या रहेगा? इनका रोल रहता है कि जो आपका जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं उनकी ट्रांसपोर्टेशन इनसाइड Mitochondria जो है वो एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है पोरिन प्रोटीन्स का, राइट। तो अभी थोड़ा सा कुछ एक इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ मैं कि जैसे जो इसका रोल रहता है वो powerhouse of the cell हमने कहा हुआ है इसको। तो अगर लीवर सेल की हम बात करें तो बहुत सारे Mitochondria लीवर सेल में होते हैं, उनका रोल रहता है लीवर, लीवर सेल को एनर्जी प्रोवाइड करना। और जैसे स्पर्म सेल्स हैं, स्पर्म जो स्पेशली जो टेल रीजन है स्पर्म का, वहाँ बहुत बहुत ज़्यादा मूवमेंट होती है, वहाँ भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। मसल्स हमारे मूव होते रहते हैं, वहाँ भी बहुत सारे मसल सेल्स में Mitochondria होते हैं। और अगर जनरल में बात करूँ तो 2000 के लगभग Mitochondria पर सेल इतने जो है नंबर में होते हैं। लेकिन जब हम बात कर लेते हैं दूसरे जो सेल्स हैं, मसल सेल्स है, लीवर सेल्स है, उसमें ये नंबर बढ़ जाता है। तो इसलिए जो नंबर्स हैं Mitochondria का वो चेंज होता रहता है, उनकी शेप भी काफ़ी चेंज होती है सेल टू सेल। तो अभी हमने देखिए डिस्कस किया कि आउटर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन है, और जो इनके बीच में ये स्पेस है ना, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में ये स्पेस भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इसको इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। तो ये जो स्पेस होता है इसको कहा जाता है इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, राइट। तो ये भी इसका इंपॉर्टेंट रोल रहता है Mitochondria में। अब आते हैं नेक्स्ट जो है मैट्रिक्स के बारे में हमने जो है वो यहाँ पे लेबलिंग कर दी है। मैट्रिक्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसमें soluble enzymes of Krebs cycle होते हैं, जो क्या क्रेब्स साइकिल की जो प्रोसेस होती है Mitochondria में, जो इस रीजन में हो रही होती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है समझने वाला। अब जो क्रिस्टे हैं उससे उसमें एक स्ट्रक्चर रहता है, ये वाला स्ट्रक्चर, इसको मैं आपको थोड़ा सा एनलार्ज करके अगर आपको दिखाऊं तो ये देखिए एक तरह से बैडमिंटन की तरह लग रहा है ना ये स्ट्रक्चर, ये जो है, तो ये स्ट्रक्चर रहता है आपका क्रिस्टे के ऊपर यहाँ पे। तो इसको अगर मैं फिर से दिखाने की कोशिश करूं तो ये बहुत सारे F1 particles इनको हम कहते हैं। तो ये देखिए इस तरह से ये जो है ये क्रिस्टे जो स्ट्रक्चर है, जो इनर मेम्ब्रेन की जो फोल्डिंग है उसके ऊपर रहते हैं और इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो मैं ऐसा कर लेता हूँ कि कुछ एक जो ये स्ट्रक्चर है ये डिस्ट्रीब्यूट कर लेता हूँ ताकि ये जो Mitochondria जो है वो जो है इसमें ये डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकें ये स्ट्रक्चर, फिर हम इनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे।
चलिए दोस्तों, तो काफ़ी जो है स्ट्रक्चर में ये डिस्ट्रीब्यूट कर चुका हूँ। आप ये मान के चलिए कि ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं जो इनर मेम्ब्रेन है उसमें, और इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है क्योंकि इनमें एंजाइम होता है एटीपीएस एंजाइम, क्यों और एटीपीएस एंजाइम जो है एटीपी की सिंथेसिस में हेल्प करता है। तो ये तो कुछ एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हमने डिस्कस किए इसमें, outer membrane, inner membrane, porins, finger like outgrowth cristae जिसको हमने कहा एफ वन पार्टिकल, और मैट्रिक्स के बारे में भी हमने जो है इसमें जाना। अब आते हैं एडिशनल स्ट्रक्चर्स जो हैं, आ, वो जैसे राइबोसोम्स जो है, माइटोकॉन्ड्रियल राइबोसोम्स भी होते हैं। तो अगर आ, मैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ तो इस तरह से जो है वो राइबोसोम्स मैं यहाँ पे देखिए दिखा रहा हूँ, एक डॉट से आप देख रहे होंगे तो आपको याद रहेगा कि राइबोसोम्स जो हैं वो Mitochondria में आ, होते हैं और माइटोकॉन्ड्रियल राइबोसोम्स इनको कहा जाता है। और ये क्यों होते हैं? क्योंकि प्रोटीन बहुत ज़रूरी होती है Mitochondria में, प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है, यानी जो एंजाइम्स होते हैं, दूसरे जो ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स होती हैं, मेम्ब्रेन प्रोटीन्स होती हैं, वो बननी ज़रूरी हैं, उनके लिए मशीनरी होनी ज़रूरी है। तो Mitochondria के पास अपनी प्रोटीन सिंथेसिस मशीनरी होती है, हर बार सेल से प्रोटीन लेना मुश्किल हो जाता है। और इसी वजह से Mitochondria में इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, पहले इसको लेबल कर देते हैं हम लोग राइबोसोम्स को। तो मैंने ये आपको राइबोसोम्स दिखाने की कोशिश की है, लीजिए। और साथ ही साथ यहाँ पे पॉलीसोम्स को भी दिखा देते हैं हम लोग। ये जो है स्ट्रक्चर मैंने बनाए हुए हैं, यहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है, तो पॉलीसोम्स भी आपके पास अवेलेबल हो जाते हैं। ऑलराइट, what is next? तो हमने पोरिन्स भी बना दी हैं, लेबल भी कर दिया है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, राइबोसोम्स भी बना लिए हैं, डीएनए। अब जब प्रोटीन सिंथेसिस की बात आ रही है तो डीएनए का होना बहुत ज़रूरी है, और डीएनए का ये जो है ये सर्कुलर डीएनए स्ट्रैंड मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो इसको मैं थोड़ा सा स्पेस को छोटा करके इसको एडजस्ट करने की कोशिश करता हूँ सेंटर में यहाँ पे। तो ये आपका डीएनए हो गया, इसको, इसको भी हम लेबल कर लेते हैं। तो डीएनए, इसको माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए कहें तो ज़्यादा बेटर है। तो ये आपका डीएनए हो गया। अब डीएनए क्यों है इसमें?
क्योंकि बहुत सारे जीन्स ज़रूरी हैं Mitochondria का अपनी प्रोटीन बनानी है, इसलिए जो जीन्स हैं वो Mitochondria के अंदर होने बहुत ज़रूरी है। तो एक तरह से आप देख रहे हैं ये छोटा सा वर्जन है सेल का, बहुत सारी चीज़ें इसमें ऑलरेडी हैं। तो ये कहा भी गया है कि ये कोई ऑर्गेनिज्म है जो एक तरह से सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में ह्यूमन सेल्स में बहुत पहले एवोल्यूशन के टाइम में जो है ये आपस में मर्ज हुए। ये शायद कोई प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म था और उस तरह से अपने आप को एक तरह से उस एनवायरनमेंट में एज ए ऑर्गेनली अपने आप को बना लिया है। बट ये कहना बहुत मुश्किल है, इसको प्रूव करना बहुत मुश्किल है। लेकिन कुछ एक एक्सपेरिमेंट्स किए गए थे, इनकी जो जो आउटर मेम्ब्रेन की कॉम्पोजिशन है वो बताई गई है लिटरेचर में कि काफ़ी सिमिलर रहती है प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म से। और आप देख ही रहे हैं स्ट्रक्चर्स जो हैं, बहुत सारी चीज़ें जैसे इंडिपेंडेंट डीएनए अवेलेबल है आपके पास यहाँ पे Mitochondria में, जो कि दूसरे ऑर्गेनलीज में नहीं है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। बहरहाल तो सारी बातें तो हम यहाँ पे इंक्लूड नहीं कर सकते, लेकिन स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है कि ये देखिए इंडिविजुअल कंपोनेंट्स जो हैं क्या-क्या रोल रहता है उनका। क्रिस्टल को भी लेबल कर लेते हैं। क्रिस्टल जो है ये आपके स्ट्रक्चर्स हैं जो, जो इनर फोल्डिंग है ना उनको कहा गया है, और ये हम इंक्लूड कर चुके हैं आउटर एंड मैट्रिक्स। तो देखिए काफ़ी हद तक कंस्ट्रक्शन हो गया। अब ग्रेन्यूल्स भी बना देते हैं, ग्रेन्यूल्स का भी इंपॉर्टेंट रोल रहता है Mitochondria में। तो ये जो ग्रेन्यूल्स को भी डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूं मैं, एक तरह का देखिए काफ़ी डिटेल्ड स्ट्रक्चर हमारे पास बन गया है Mitochondria का। और इनके जो है स्ट्रक्चर बनाते बनाते हमने इसके जो फंक्शंस हैं वो भी हमने डिस्कस कर लिए हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ग्रेन्यूल्स जो हैं ये भी मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं थ्रू आउट Mitochondria. तो अगर आप देखिए इस, इस पैटर्न से आप इसका मॉडल भी तैयार कर सकते हैं। तो ग्रेन्यूल को भी हम लेबल कर लेते हैं। तो ये देखिए ये जो ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर हैं ग्रेन्यूल्स हैं, और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और ये फाइनल स्ट्रक्चर ये भी डिलीट कर देता हूँ। तो आपके पास आ गया है Mitochondria का अल्ट्रा स्ट्रक्चर। अब ये रहा Mitochondria, इसके जो हैं सारी चीज़ें हमने डिस्कस की, बहुत ही बेसिक इंफॉर्मेशन हमने जो है शेयर की, आपस में डिस्कस की इस पर्टिकुलर वीडियो के माध्यम से, जानने की कोशिश की क्या-क्या अलग-अलग चीज़ें प्रेजेंट हैं। और वीडियो ख़त्म करने से पहले कुछ एक फंक्शंस जो हैं Mitochondria के आपके साथ शेयर करना चाहता हूं मैं। Mitochondria का रोल ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि एनर्जी प्रोडक्शन में रहता है, एटीपी की सिंथेसिस में रहता है और एटीपी का यूज रहता है सेलुलर रिएक्शंस में और उनके मैकेनिज्म्स में।
और इसका another important function of mitochondria is to maintain the proper concentration of calcium ions. ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है। और जैसे कि मैं लीवर में बता चुका हूँ, लीवर में बहुत सारे Mitochondria होते हैं और उनका रोल रहता है लीवर को एनर्जी प्रोवाइड करना, ताकि वो डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सके। इसका जो अमोनिया डिटॉक्सिफिकेशन में भी रोल बताया गया है। और फाइनली बहुत ही इंपॉर्टेंट जो प्रोसेस होती है प्रोग्राम्ड सेल डेथ जिसको कहा जाता है या एपोप्टोसिस कहा जाता है, उसमें भी Mitochondria का एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये सारी इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है, आपको वीडियो से इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन पता लगी है, आपने देखा है किस तरह से जो है आप Mitochondria की कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं और इंडिविजुअल कंपोनेंट्स का क्या-क्या रोल रहता है। अगर आपको इस तरह के video अच्छे लगते हैं, ये video आपको अच्छा लगा है, तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलूंगा अगले video में, जहां पे इसी तरह के जो इंटरेस्टिंग जो है टॉपिक्स लेके आऊँगा मैं। अगर आपके पास कोई सजेशन है तो प्लीज़ सजेशन देना ना भूलें, मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पे video बनाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो मिलेंगे दोस्तों अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।